नमस्कार, मैं नीरज कौशिक और हिंदी विषय की ऑनलाइन शिक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा बारह की हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतराल का पाठ एक, जिसका नाम है सूरदास की झोपड़ी और जिसके लेखक हैं उपन्यास सम्राट प्रेमचंद। चलिए पहले जो है प्रेमचंद जी के लेखक परिचय के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। प्रेमचंद का जन्म वाराणसी ज़िले के लमही ग्राम में सन अठारह सौ अट्ठासी सॉरी, अठारह सौ अस्सी में हुआ था। उनका मूल नाम धनपत राय था। प्रेमचंद की जो प्रारंभिक शिक्षा है वो वाराणसी में हुई। मैट्रिक के बाद में अध्यापन करने लगे। स्वाध्याय के रूप में ही उन्होंने बीए तक शिक्षा ग्रहण की। ऐसे योग आंदोलन के दौरान उन्होंने सरकारी नौकरी से त्याग पत्र दे दिया और पूरी तरह लेखन कार्य के प्रति समर्पित हो गए। उनका देहावसान अर्थात उनकी मृत्यु सन 1936 में हुई। उनकी बहुत सारी प्रसिद्ध रचनाएँ हैं, जैसे मानसरोवर, गुप्तधन, निर्मला, सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कर्मभूमि, गबन, गोदान, करबला, प्रेम की वेदी इत्यादि। प्रेमचंद ने अपने लेखन की शुरुआत जो कि पहले उर्दू में नवाब राय के नाम से की थी, बाद में हिंदी में लिखने लगे। उन्होंने अपने साहित्य में किसानों, दलितों, नारियों की वेदना और वर्ण व्यवस्था की कुरीतियों का मार्मिक चित्रण किया है। इसमें भी जो इनकी रचना है सूरदास की झोपड़ी, ये प्रेमचंद के उपन्यास रंगभूमि का ही एक अंश है। एक अंधा व्यक्ति जितना बेबस और लाचार जीवन जीने को अभिशप्त होता है, उतना ही सूरदास का चरित्र इसके ठीक विपरीत इसमें बताया है। सूरदास अपनी परिस्थितियों से दुखी व आहत तो होता है, किंतु अपने दुख को मन में दबाकर विपरीत परिस्थितियों का मुकाबला दृढ़ निश्चय और अत्यंत उत्साह से करता है। तो चलिए इस पाठ के सार की शुरुआत करते हैं।